Hello everyone, welcome to computer teaching career by Rakhi Choubey. Order and ranking हम लोग कर रहे थे, पार्ट वन हमने कर रखा था, यानी कि ये सारे जो पार्ट है वो अपन ने डिस्कस कर लिए थे। अब ये रह रहा था Ranking रिलेटेड, यानी कि जो बड़ा है सबसे या कौन सबसे छोटा है वो सब आज करेंगे, ठीक है। तो ये सारे क्वेश्चंस हमने कल कर लिए थे। अब आज क्या करेंगे हम लोग, इस टाइप का क्वेश्चंस करेंगे, लाइक कि A is older than B, B से ए बड़ा है परंतु सी से छोटा है, ई से डी छोटा है परंतु ए से बड़ा है। यदि सी आयु में डी से छोटा है तो आयु में सबसे बड़ा कौन है, या फिर इसमें पूछ सकता है सबसे छोटा कौन है, या फिर ये पूछ सकता है आपसे कि मिड में कौन है, या फिर फोर्थ नंबर पे कौन है, ठीक है। तो इस तरीके से इसमें क्वेश्चंस आते हैं। या फिर अगर एस ये ऊपर नीचे वाला दे दिया तो बीच में कौन है, ऊपर से कौन है, सबसे नीचे कौन है, तो इस तरीके के जो क्वेश्चंस आते हैं और डेफिनेटली एग्जाम्स में ये क्वेश्चन दिखते ही दिखते हैं। तो इस तरीके के क्वेश्चंस को आज हम लोग सारे ही पैटर्न इसके डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला चीज जो आपको इसमें ध्यान रखना है कि ये बड़ा है इससे, ये छोटा है इससे। जब इसको आप सॉल्व करोगे तो आपको एक सिंबल यूज करना हमेशा, वो कौन सा सिंबल है ये। अब इस सिंबल को हम लोग यूज कैसे करेंगे ये देखो ध्यान से। जब भी ये आपसे मान लो ये कह रहा है कि A is older than B, यानी कि ए बड़ा है किससे, बी से, तो ए बड़ा है किससे, बी से। जब भी ये बड़े वाले की बात करेगा तो खुला हुआ पोर्शन जो है इस एरो का वो किधर आएगा, जो ये एरो है आपका, देखो सी, जब ये एरो है इस एरो का जो खुला हुआ पोर्शन है इधर की ओर वो बड़े वाले को डिनोट करेगा, और जो बंद वाला पोर्शन है वो किसको डिनोट करेगा, छोटे वाले को, ठीक है। ये चीज कभी नहीं भूलना है। एरो का जो खुला हुआ पोर्शन है उसके साइड तो कौन सा लिखेंगे, बड़े वाले को, और जो बंद वाला पोर्शन है उसकी साइड आपको किसको लिखना है, छोटे वाले को, ठीक है। ये क्लियर हो गया। यदि आपसे कह रहा है बी बड़ा है सी से, ठीक है, बी बड़ा है किससे, सी से, तो हो गया। बी के साइड कौन सा आ गया, ये पोर्शन खुला हुआ, और सी के साइड कौन सा आ गया, बंद वाला पोर्शन। एक कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया। अब दूसरी चीज जो आपको ये बताना है यहाँ पे क्वेश्चन सॉल्व करने से पहले, वो ये देखिए, क्वेश्चन आपको इस तरीके से आएगा, ये लाइन कॉमन है, हर एक क्वेश्चन में आपको दिखाई देगा। वो क्या, बी से ए बड़ा है परंतु सी से छोटा है। यहीं पे बच्चे गलती करते हैं, इस रिलेशन को कैसे रिप्रेजेंट करना है उसमें, तो इसको अच्छे से और ध्यान से सीख लो आप लोग, बिल्कुल एक आज के बाद कभी नहीं कंफ्यूजन होगा। See, A is older than B, clear है कि ये क्या बात कर रहा है, ए बड़ा है बी से, ठीक है। नीचे पढ़ो, बी से ए बड़ा है, यानी कि बी से क्या है, ए बड़ा है। बड़े वाले के साइड ये खुला हुआ पोर्शन आ गया आपका, ये खुला हुआ, और बंद वाला पोर्शन किसके साइड आ गया, छोटे वाले के साथ। अब भी ये वर्ड आपको दिख रहा है यहाँ पे, परंतु इंग्लिश में देखो तो ये वर्ड दिख रहा है बट, ये बहुत खतरनाक है। इसी की वजह से क्या होता है, पूरा का पूरा क्वेश्चन ही रॉन्ग हो जाता है।
But younger than C, but छोटा है सी से। भैया कौन छोटा है ये तो यहाँ लिखा ही नहीं है, यहाँ पे भी इसने लिखा है परंतु सी से छोटा है। कौन छोटा है, ए छोटा है या बी छोटा है? अब ये बताओ, क्या यहाँ पे आप फाइंड आउट कर पाओगे? सी से, परंतु सी से छोटा है, ठीक है भाई, सी से छोटा है ये तो आपने बता दिया। अब कौन छोटा है, बी को छोटा ले या ए को छोटा ले, बताओ, है ना, किसको हम लोग छोटा मान ले, बी को माने या ए को माने? तो इसी कंफ्यूजन को आपको क्या करना है, क्लियर करना है। अब इसकी कंफ्यूजन को कैसे क्लियर करोगे वो देखो, सेंटेंस में आपको हमेशा क्या दिखाई देगा, तीन चीजें दिखाई देगा, किससे, कौन किससे बड़ा है, ठीक है, कौन और किससे, ये तीन चीज आपको सेंटेंस में हमेशा ही दिखाई देगा, ठीक है। इसको मैं इरेज कर देती हूँ। अब सी, जब भी ये आपसे सेंटेंस देगा तो उसमें तीन चीज होगा, क्या क्या होगा, एक तो होगा आपका कौन, ठीक है, दूसरा होगा किससे, और फिर आपका ये वर्ड दिखाई देगा जिससे वो कनेक्ट है सेंटेंस, परंतु हिंदी में होगा या फिर बट होगा इंग्लिश में। तीन चीजें आपको कॉमन है। देखो क्या कह रहा है, A is older than B, A बड़ा है बी से, किससे बड़ा है तो बी से, बी से, तो किससे का आंसर आपको किसने दे दिया, बी ने दे दिया है ना। और कौन बड़ा है तो ए बड़ा है, ठीक है, कौन बड़ा है तो ए बड़ा है, किससे बड़ा है भाई, बी से बड़ा है। क्लियर है, हिंदी में भी पढ़ लो अच्छे से। बी से ए बड़ा है, बी से ए बड़ा है, यानी किससे बड़ा है तो बी से बड़ा है, किससे का आंसर किसने दिया, बी ने। कौन बड़ा है तो ए बड़ा है, तो कौन का आंसर आपको किसने दे दिया, ए ने। इसके बाद आपको दिखा परंतु या फिर बट, तो परंतु सी से छोटा है, यहाँ पे परंतु के बाद क्या आ रहा है, सी आ रहा है। तो बढ़िया सा और जबरदस्त सा ट्रिक है ये, याद रख लो। जब भी ये परंतु या बट से आपको कनेक्ट किया हुआ है, ईच एंड एवरी क्वेश्चन में आपको डेफिनेटली दिखेगा ये वर्ड परंतु और बट। क्या करेंगे उस केस में, इस सी का रिलेशन सीधा सीधा फर्स्ट वाले पर्सन के साथ है, किसके साथ है, कौन। जो क्वेश्चन में जो आपको क्या करना है, क्वेरी करना है, कौन बड़ा है, कौन छोटा है, कौन बीच में है, कौन साइड में है। क्वेरी क्या करना है आपको, कौन। और जिसने आपको कौन का जवाब दे दिया ना, उसका रिलेशन किसके साथ है, परंतु के साथ। परंतु के बाद जो भी वर्ड दिया हुआ है, यानी कि तीन चीज तो आपको हमेशा दिखेगा, देखो दिख तो रहा है, A is older than B, A बड़ा है बी से, ठीक है, दिख तो रहा है, ए बड़ा है बी से, but younger than C. Money आपने पूछा कौन बड़ा है, ए बड़ा है, किससे बड़ा है, बी से बड़ा है।
तो फिर ये क्या कह रहा है, यंगर देन सी, यानी कि ए छोटा है सी से। किसकी बात कर रहा है ये, छोटा जो पूछ रहा था ये किसकी बात कर रहा है, ए की, ठीक है। तो अब क्या आ गया, ए यंगर देन सी, यानी कि ए छोटा है सी से, ए के साइड बंद वाला पोर्शन आ गया। समझ में आ गया या कोई कंफ्यूजन है? एक बार और मैं रिपीट कर देती हूँ, ध्यान से समझ लो क्या कह रहा है, हिंदी में समझो। बी से ए बड़ा है, ठीक है, बी से ए बड़ा है, यानी कि यहाँ किससे बड़ा है, बी से बड़ा है। कौन बड़ा है, ए बड़ा है। परंतु आ गया, परंतु के बाद सी है, तो मैंने क्या बताया था, जो जवाब कौन देगा, कौन का जवाब, कौन का जवाब कौन दे रहा है यहाँ पे, ए बड़ा दे रहा है। और हर बार आपको लिख के करने की जरूरत नहीं है, तो मन में ही सीधा पढ़ो ना। बी से ए बड़ा है, किससे बड़ा है, तो बी से बड़ा है, सीधा लिख लो। कौन बड़ा है भाई, ए बड़ा है, तो परंतु के बाद सी दिया है, सी का रिलेशन सीधा सीधा किससे हो जाएगा, ए के साथ हो जाएगा, यानी ये सी जो बात कर रहा है सी से छोटा है, कौन छोटा है, ए छोटा है सी से, ए क्या है, छोटा है सी से। डन, ये क्लियर हो गया ना। अब जब यदि आपने ये क्वेश्चन सही से रिप्रेजेंट कर लिया ना, सिर्फ ये वाले लाइन को सॉल्व करना सीख लिया, क्वेश्चन इजीली सॉल्व हो जाएगा, तो इसलिए ध्यान से समझ लो इसको, ठीक है। अब चलो इसमें फिर से लगाओ concept. D is younger than E, D क्या है, छोटा है किससे, ई से, है ना। देखो यहाँ पे लिखा होगा ई से डी छोटा है, यही कंफ्यूजन होता है थोड़ा इंग्लिश हिंदी, हिंदी इंग्लिश वालों के लिए तो बहुत ही आसान हो जाता है, हिंदी में थोड़ा सा ये वो कर देता है कंफ्यूजन सा कि ई से डी छोटा है, तो कोई कंफ्यूज होने वाली बात नहीं भाई। ई से डी छोटा है तो कौन छोटा है, डी छोटा है, किससे छोटा है, तो ई से छोटा है, है ना। बस सीधा सा क्वेरी करो, कौन किससे, कौन किससे, आपका आंसर अपने आप आ जाएगा। कौन छोटा है, डी छोटा है, तो भाई डी की तरफ क्या आ जाएगा, बंद वाला, जो छोटा है उसकी तरफ तो बंद वाला आएगा, तो भाई किससे छोटा है, ई से छोटा है। लो हो गया, सिंपल है ना। ऊपर भी यही तो कह रहा है, D is younger than E, D छोटा है ई से, बस। फिर इसने क्या कहा, परंतु, ध्यान यहाँ पे जो अभी मैंने बताया था, परंतु ए से बड़ा है। अब ए किससे बड़ा है भाई, ए से बड़ा है, यानी ए से बड़ा है, कौन बड़ा है, किसके लिए बात हो रहा है, तो देखो यही अभी तो समझाया था, ई से किससे का जवाब तो ई ने दिया, कौन छोटा है तो डी, यानी कि डी का बात कर रहा है ये, यहाँ पे डी का बात कर रहा है, ठीक है, डी का बात कर रहा है, डी ए से बड़ा है, ठीक है, डी ए से बड़ा है, ठीक है, तो डी क्या है, ए से बड़ा है। If C is younger than D, यानी कि सी छोटा है किससे, डी से, छोटा जिधर आ गया उधर बंद वाला पोर्शन होगा, ध्यान रखना है। Then who is the eldest, eldest मतलब जो सबसे बड़ा है, ठीक है, जो सबसे एल्डर है, बड़ा है। अब चलो कैसे सॉल्व करेंगे, और दो चीज आपको और ध्यान रखना है, क्वेश्चंस को करते करते आपको पता चल जाएगा, वो अभी मैं क्लियर कर दूंगी, ठीक है। ये बात कर रहा है सबसे बड़ा है, जब ये पूछे ना आपसे क्वेश्चन में सबसे बड़ा है, तो हम लोग को क्या मार्क आउट करना है, जो एल्डर है, जो बिग वैल्यू है, यानी कि जो सबसे जिसका वेटेज ज्यादा है, बड़ा है। चलो अब इसने क्या पूछा, हु इज द एल्डर, सबसे बड़ा कौन है। अब देखो यहाँ पे क्या कह रहा है, ए बड़ा है बी से, यही तो पूछ रहा है हमसे, ये कौन बड़ा है, तो अपन बड़े वाले को ढूंढेंगे, छोटे वाले से क्या लेना देना। ए बड़ा है बी से, अब अपन को क्या फाइंड करना है, ये तो पता चल गया अपन को ए बड़ा है बी से। अब ए से बड़ा कौन है, तो देखो यहाँ पे नीचे आओ, ए से बड़ा कौन है, सी है, सी को मार्क आउट कर लो। अब क्या ढूंढना है, सी से बड़ा कौन है, अपन को तो सबसे बड़े इंसान के पास पहुंचना है ना। ए आ गया तो ए से बड़ा कौन मिल गया, रिलेशन मिल गया यहाँ पे सी। अब सी से बड़ा कौन है ढूंढो, डी और ई में तो सी है ही नहीं, यहाँ भी सी नहीं है, सी, सी से बड़ा कौन है यहाँ पे, डी है, मिल गया। सी से बड़ा कौन है, डी है। अब अपन को इससे भी ऊपर पहुंचना है क्योंकि सबसे बड़ा पूछ रहा है ये, तो डी से बड़ा कौन है, तो सी। देखो डी से बड़ा कौन है यहाँ पे, ई है, ठीक है, डी से बड़ा कौन है यहाँ पे, ई है। अब आपको क्या पूछ ढूंढना है, ई से बड़ा कौन है। अब देखो ई कहीं बचा, चार तो रिलेशन हमने नहीं लिया, इसमें ई है ही नहीं। अब जब ई से बड़ा हमें कोई नहीं मिल रहा है, इसका मतलब क्या हुआ, जब आपको ई से बड़ा कोई नहीं मिल रहा है इसका मतलब क्या हुआ, सोचो एक बार क्या हुआ। ई से बड़ा तभी तो हमें नहीं मिल रहा है जब ई सबसे बड़ा है। मान लो इधर कुछ भी होगा, ए बी सी डी, ये मैं एग्जाम्पल ले रही हूँ, ए बी सी डी जो भी है, ई से बड़ा कोई नहीं है तभी तो हमें इस रिलेशन में नहीं मिल रहा है ना, यानी कि ई सबसे बड़ा है। ई से बड़ा तो कोई वैल्यू होगा तभी तो इधर दिखेगा, जब कोई है ही नहीं तो नहीं दिख रहा है, यानी कि ई क्या है, सबसे बड़ा है। अपना जो आंसर आ गया वो क्या आ गया, ई। आंसर क्या आ गया, E. E is the eldest, ठीक है, ई सबसे बड़ा है। समझ में आ गया या एक बार और समझाऊं? देखो जब भी ये पूछे ना हु इज एल्डेस्ट, तो किसको मार्क आउट करेंगे, ए को, सॉरी सबसे बड़े वाले को, बड़े वाले वैल्यू रिलेशन में ढूंढना आपको बड़ा कौन है। ए बड़ा है बी से, ठीक है। अब ए से बड़ा कौन है, तो यहाँ पे दिख गया ए से बड़ा कौन है, सी है। सी से बड़ा कौन है, तो देखो सी से बड़ा यहाँ पे दिख रहा है डी है। अब डी से भी बड़ा कौन है आपका, तो ई है। अब ई के बाद तो कोई आ ही नहीं रहा, मतलब कि ई सबसे बड़ा है, तो अपना आंसर क्या आ गया, ई आ गया। ओके, अब देखो इसी पे बेस्ड है, इसको फटाफट करो, सारा कॉन्सेप्ट इसमें क्लियर हो जाएगा। और जो दूसरा बच रहा है ना अपना, हु इज द शॉर्टेस्ट, ये जो अभी हमने क्या सॉल्व किया था, हु इज एल्डेस्ट वाला कॉन्सेप्ट था, यानी कि हमें क्या, किसको मार्क आउट करना है, इसमें नोट बना के लिख लो, मार्क आउट किसको करना है आपको, बड़े वाले को, ठीक है, ध्यान रखना यहाँ पे गलती नहीं करना आपको, मार्क आउट किसको करना है, बड़े वाले को, ठीक है, मार्क आउट किसको करना है, बड़े वाले को। चलो अब जब ये क्वेश्चन में क्या पूछेगा आपसे, हु इज द शॉर्टेस्ट, सबसे छोटा कौन है। चलो पहले एक बार सॉल्व करो इसे। अमोंग फाइव फ्रेंड्स, यानी कि पांच दोस्त हैं, पांच मित्र हैं, ठीक है, इनमें से A is shorter than B but taller than E. अभी समझाया था, अब दोबारा से रिपीट करने की जरूरत नहीं है ना। चलो फटाफट से आप लोग सॉल्व कर लो। A is shorter than B, यानी कि ये क्या कह रहा है, ए छोटा है किससे, बी से। देखो जो छोटा है ना उसकी तरफ बंद वाला पोर्शन आएगा और जो बड़ा है इसके साइड खुला वाला पोर्शन आएगा।
बट टॉलर देन ई। अब भाई किस किस रिलेशन, ई का रिलेशन किससे निकालेंगे, सीधा सा है, फटाफट से निकालो। A is shorter than B, कौन छोटा है, ए छोटा है, देन बी किससे छोटा है, तो बी से छोटा है। बट, तो अब जो बट वाले ई है, इस ई का रिलेशन किसके साथ हो गया, कौन के साथ, है ना, तो ए के साथ। यानी कि ए का बात कर रहा है ये, ए टॉलर देन ई, ए क्या है, ई से लंबा है, ठीक है। अब क्या कह रहा है, C is somewhat taller than B, यानी कि सी टॉलर है किससे, बी से। हिंदी में भी पढ़ देती हूँ, कहाँ गया, हाँ। सी तो बी से कुछ लंबा है, सी क्या है, बी से कुछ लंबा है, सी बी से लंबा है, ठीक है। परंतु डी बी से कुछ नाटा है, डी क्या है, बी से कुछ नाटा है, यानी कि डी जो है ये नाटा है किससे, बी से, यही तो लिखा है ना। परंतु डी बी से कुछ नाटा है, डी बी से नाटा है यानी छोटा है, और ए से कुछ लंबा है। ध्यान दो यहाँ पे क्या कह रहा है क्वेश्चन, परंतु डी बी से कुछ नाटा है, कौन नाटा है, कौन नाटा है, डी बी से, यानी किससे नाटा है, तो बी से नाटा है। तो यहाँ पे जो थर्ड पर्सन है और के बाद ए, ए का रिलेशन किसके साथ है, डी के साथ है। क्लियर हो गया या नहीं? परंतु डी बी से कुछ नाटा है, तो डी तो भाई बी से नाटा है लिख लिया हमने, और ए से कुछ लंबा है, कौन लंबा है, तो डी लंबा है, क्योंकि यहाँ पे भी कौन का जवाब डी दिया है, तो क्या हो जाएगा, डी ए से कुछ लंबा है। अब ये आपसे क्या पूछ रहा है, सबसे नाटा कौन है, हु इज द शॉर्टेस्ट, सबसे छोटा कौन है। अब सी जब अपन मार्क ये सॉल्व कर रहे थे ना एल्डेस्ट, सबसे बड़ा कौन है, तो किसको मार्क आउट कर रहे थे, बड़े वाले को, है ना, बड़े वाले को मार्क आउट कर रहे थे। अब आप जब आपसे ये पूछ रहा है हु इज द शॉर्टेस्ट, सबसे छोटा कौन है, तो अब अपन जब सॉल्व करेंगे ना इस रिलेशन को, तो किस तरीके से सॉल्व करेंगे, सबसे छोटा फाइंड आउट करना है। अब छोटा कौन है, देखो ए छोटा है बी से, ए को मार्क आउट कर लो, ध्यान देना है पिछले वाले क्वेश्चन में बड़ा पूछ रहा था तो हमने बी को मार्क आउट किया, अब ए को मार्क आउट करना है, ठीक है। ए छोटा है बी से, कर लिया हमने ए को मार्क आउट। अब ए से छोटा ढूंढना है क्योंकि अपन को जाना कहाँ है, सबसे छोटे वाले पर्सन के पास, सबसे छोटे वाले व्यक्ति के पास। तो ए तो छोटा है ही, यहाँ पे देखो ए दिख गया बी से छोटा, तो ए यानी कि छोटा है। अब ए से छोटा कौन है ढूंढो, ए से छोटा यहाँ पे क्या दिख गया, ई दिख गया, सिंपल है। अब ई से छोटा कौन है ये ढूंढो, क्या ई है इसमें, नहीं है, यहाँ भी नहीं है, यहाँ भी नहीं है, यहाँ भी नहीं है। ई से छोटा मतलब कोई दिख नहीं रहा, तब भी नहीं दिख रहा ना हमें, जब ई यहाँ पे होगा, ध्यान से देखो, जब ई यहाँ पे होगा तब भी तो हमें कितने पर्सन है यहाँ पे, पांच दोस्त है ना, one two three four and five, done. अब देखो ई सबसे लास्ट में है तभी तो हमें ई से छोटा कोई नहीं दिखाई दे रहा, और यही तो पूछ रहा है हु इज द शॉर्टेस्ट, तो सबसे छोटा कौन हो गया यहाँ पे, ई। तो अपना जो आंसर हो गया वो क्या हो गया, ई हो गया। ओके, समझ गए? सिर्फ ये ध्यान रखना है आपको, अगर वो पूछे ना एल्डेस्ट बड़ा, तो आपको बड़े वाले को यहाँ पे मार्क आउट करना है, और यदि वो पूछे शॉर्टेस्ट तो छोटे वाले को मार्क आउट करना है। क्वेश्चन यूं सॉल्व हो जाएगा, ठीक है। और ये ध्यान रखना कौन किससे, परंतु से कनेक्ट होगा, है ना, परंतु से कनेक्ट होगा, हिंदी में देख लो तो, और से भी हो सकता है ये, और इंग्लिश मीडियम वालों के लिए किससे कनेक्ट होगा, बट से कनेक्टेड होगा। डेफिनेटली ये हर एक क्वेश्चन में दिखेगा, तो इस कॉन्सेप्ट को ध्यान में रखना है। परंतु के साथ जो भी है उसका रिलेशन किसके साथ होगा, जो कौन का जवाब दे रहा है, फर्स्ट पर्सन के साथ। ओके, चलो अब इस तरीके का क्वेश्चन है एक, इसे करो। A is richer than B, simple है। ए क्या है, धनिक है, अमीर है भाई, किससे, बी से। तो ए अमीर है किससे, बी से, ठीक है, मान लिया मैंने इसकी बात। C is richer than A, अब सी धनिक है किससे, ए से, सी अमीर है किससे, ए से, ठीक है भाई, ये भी मान लिया। अब D is richer than C, D भी अमीर है किससे, सी से, ठीक है, ये भी सही है इसकी बात। ई इज रिचेस्ट, अब कैसे रिप्रेजेंट करेंगे इसको, ई इज रिचेस्ट, देख लो यहाँ पे आपको क्या करना है, ब्लैंक छोड़ दो या फिर ब्रैकेट में आप ऑल कर लो, यानी कि सबसे ऊपर ई है, ई से ऊपर कोई है ही नहीं, सबसे अमीर आदमी यही है। If they are seated in the order of wealth, यानी कि जो आ, कहते हैं ना उसको, हाँ, जो सबसे अमीर है यहाँ पे मान लो, फिर उससे अमीर यहाँ यहाँ, तो इस तरीके से वो अरेंज्ड है। Then who will be the in the middle position. अब ये सेकंड पैटर्न हो गया, एक तो वो पैटर्न था एल्डेस्ट का, दूसरा शॉर्टेस्ट का, अब तीसरा ये क्या कह रहा है आपसे, मिडिल, बीच में बैठा हुआ व्यक्ति पूछ रहा है आपसे, ठीक है। तो अब देखो क्या हो, कैसे सॉल्व करेंगे इसे। इसने क्या कहा, ए से बड़ा बी है, ठीक है, सॉल्व करो। ए है, ए बड़ा है किससे, बी से, मान लिया हमने। अब क्या बी से कौन बड़ा है, यहाँ देखो बी से कोई रिलेशन ही नहीं दिया हुआ है, ठीक है। इसने ये कहा है आपको ई सबसे बड़ा है, ठीक है, ई सबसे बड़ा है, यानी कि अब देखो पहले ए से बड़ा कौन है, ए से बड़ा बी है, है ना, यहाँ पे ये पहला रिलेशन हमने लिख लिया। अब ए से बड़ा कौन है, तो है ही नहीं, नहीं है ना, ए से बड़ा कोई नहीं है। अब बी से बड़ा कौन है, बी दिख ही नहीं रहा यहाँ पे, ए ही दिख रहा है। अब देखो ए से बड़ा कौन है, यहाँ पे सी है, तो ए से बड़ा कौन आ गया आपका, सी आ गया, ठीक है। ए से बड़ा कौन है यहाँ पे, सी है, इस रिलेशन से मिल गया। अब सी से बड़ा कौन है, देखो सी से बड़ा कौन है यहाँ पे, डी है, तो भाई सी से भी बड़ा कौन दिख गया आपको, डी दिख गया। अब नहीं है रिलेशन आपके पास, और आपको पता है कि सबसे एल्डेस्ट पर्सन जो है वो कौन है, ई है। सबसे एल्डेस्ट यानी कि जो सबसे बड़ा है वो कौन है, ई है। तो यहाँ पे सबसे बड़ा आपको कौन है, ई है।
ये तो अपन को पहले ही बता दिया था ना इसने क्वेश्चन में। देखो ए बड़ा है बी से, अपन ने बना लिया ए बड़ा है बी से। अब ए से भी बड़ा कौन है? सी है, तो ए से भी बड़ा यहाँ पे सी है। सी से भी बड़ा कौन है? डी है, तो सी से भी बड़ा डी है। और ई सबसे बड़ा है तो ई को हमने सबसे लास्ट में ऐड कर दिया, सिंपल। अब ये क्या पूछा है आपसे? बीच में, बीच में यानी कि टोटल कितने हैं, टोटल कितने लोग हो गए ये? पांच। तो पांच में से बीच वाला पर्सन कौन सा हो जाएगा? थर्ड नंबर पे जो है यही तो होगा बीच वाला पर्सन। तो अपना आंसर क्या हो गया यहाँ पे? बीच में बैठा हुआ व्यक्ति कौन सा है? सी है। ओके चलो अब ये एक नेक्स्ट पैटर्न है, इसको करो। S K M A R are five friends, मतलब ये पांच दोस्त हैं। S is shorter than K, ठीक है, एस क्या है? छोटा है किससे? के से। तो एस छोटा है यानी कि छोटे वाले के साइड कौन सा होगा? बंद, बंद वाला portion. S is shorter than K, ठीक है, बट टॉलर देन आर. अब किसकी बात कर रहा है ये? क्या ये फिर से बताने की जरूरत है? एस इज शॉर्टर, एस छोटा है, कौन छोटा है? एस छोटा है। किससे छोटा है? जिसके साथ देन लगा हुआ है। किससे छोटा है? तो के से छोटा है। और बात किसकी बात कर रहा है ये? बट के साथ किसका है? आर है। तो आर का रिलेशन किसके साथ होगा? एस के साथ होगा। कुछ सोचने की जरूरत ही नहीं है ना, एस का रिलेशन, आर का रिलेशन एस के साथ है। तो चलो यहाँ पे लिखो, क्या कह रहा है ये? But taller than R, S taller है किससे? आर से, है ना। फिर क्या कह रहा है? एम इज द टॉलेस्ट, यानी कि एम सबसे लंबा है। और अभी बताया था मैंने, जब भी ये टॉलेस्ट बात कर दिया मतलब आपको उसके किसी के साथ, मतलब यहाँ पे किससे बड़ा है? सबसे बड़ा है, तो ऑल मान लो या फिर आप ब्लैंक डाल दो, ठीक है। A is little shorter than K, A little shorter यानी कि थोड़ा छोटा है किससे? के से। तो चलो ए छोटा है तो ए के साथ बंद वाला पोर्शन हो गया, किससे छोटा है? के से छोटा है। And little taller than S, फिर से वही लाइन है, किसके साथ रिलेशन दे रखा है? तो देखो ए इज लिटिल शॉर्टर, कौन छोटा है? ए छोटा है। किससे छोटा है? तो के से छोटा है। तो डेफिनेटली ये जो एस का रिलेशन है वो किसके साथ होगा? ए के साथ होगा। तो क्या कह रहा है ये? ए टॉलर देन एस, यानी कि ए क्या है? लंबा है, किससे लंबा है? एस से लंबा है, ठीक है। Indicate who is the who is the person from whom two person are taller and two person are shorter. See, इसने बस वही चीजें को क्या किया, लैंग्वेज चेंज कर दिया है और कुछ नहीं है। पांच व्यक्ति हैं एस के एम ए आर। अब पांच लोगों में से ये क्या पूछ रहा है, पांच लोगों में से कौन सा वैसा व्यक्ति है जिसके लेफ्ट साइड में भी दो है, ठीक है, यहाँ पे इसके इधर भी दो है और इधर भी दो है, यानी कि दोनों साइड उसके क्या है, दो दो लोग बैठे हुए हैं, यानी कि ये ये वाला पोर्शन पूछ रहा है, है ना। अगर इसकी बात कर दो वन टू थ्री फोर फाइव, ठीक है, एस के एम ए आर कह रहा है ये, तो आप मान लो एस के एम ए आर कह रहा है, तो आपसे ये ये पूछ रहा है कि एम वाले मतलब बीच वाला पोजीशन, ऐसा कौन व्यक्ति है जिसके दोनों साइड, यही तो कह रहा है ना। देखो यह बताइए कि कौन सा व्यक्ति है जिसके दो व्यक्ति लंबा है और दो छोटा है, यानी कि दो क्या हो गया, छोटा हो गया इससे। देखो ये जो पर्सन होगा इससे दो छोटा इधर हो गया, है ना, और दो बड़ा किधर हो गया, इधर हो गया। चलो तो फाइनल, यानी कि मिड वैल्यू पूछ रहा है, ये सिंपल सी बात है। अब इसको हम लोग क्या करेंगे, फिल करेंगे। अब कैसे फिल करेंगे वो देखो, चलो इसे फिल करते हैं, कैसे फिल होगा, रिलेशन ढूंढो। एस बड़ा है किससे, सॉरी एस छोटा है किससे, के से, यानी कि के बड़ा है, किधर से बनाओ, इधर से ही बना लो, कोई दिक्कत नहीं है, है ना। रिलेशन क्या दिया हुआ है, एस छोटा है के से, ओ मैंने उल्टा बना दिया ना, वेट। रिलेशन क्या बन जाएगा, के बड़ा है किससे, एस से, ठीक है, डन। अब एस किससे बड़ा है, आर से, है ना, एस किससे बड़ा है, आर से, तो चलो बनाओ, एस बड़ा है आर से, ठीक है। एम सबसे बड़ा है, इसको रहने दो अभी। अब क्या कह रहा है, के बड़ा है किससे, ए से, देखो के बड़ा है ए से, और ए से बड़ा कौन सा है, एस, यानी कि देखो इसने क्या कहा आपसे, के बड़ा है, दूसरा फिर से बना लो, क्या दिक्कत है, के बड़ा है ए से, और ए से कौन बड़ा है यहाँ पे देखो एस, मतलब ए किससे बड़ा है, एस से, तो यानी कि एस यहाँ पे आ गया। इस दोनों को कंबाइन करो, पता नहीं चल रहा है के और एस के बीच में कौन आ रहा है, ए आ रहा है, देखो ना ध्यान से, के है एस है, और के और एस के बीच में ए है, तो एक नया रिलेशन बना लो, क्या दिक्कत है, के ए एस और आर, क्लियर हो गया। और इसने पहले ही बता दिया ना एम सबसे बड़ा है, चार तो यही हो गया, तो सबसे बड़ा यहाँ पे कौन आ गया, एम। इसने क्या पूछा है आपसे, वह व्यक्ति ढूंढना है आपको जिसके दो तो बड़े हैं और दो छोटे हैं। तो ये देखो ना, इसके दो इस साइड तो आ गए छोटे वाले लोग और दो इससे बड़े वाले लोग, तो आंसर क्या आ जाएगा अपना, ए। इस क्वेश्चन का आंसर क्या आ जाएगा आपका, ए, ठीक है। ए के दो बड़े, ए के एक साइड दो बड़ा है और दो छोटा है। चलो अब इसे करो, ठीक है। A B C D या five children, among them B is taller than E. देखो क्या है, B is taller than E, यानी कि B, B is taller, B बड़ा है किससे, ई से, ठीक है। बट यही मैंने पहले कहा था ना, ये बट पीछा नहीं छोड़ेगा अपना जब तक Ranking के सारे क्वेश्चंस करेंगे, तो इसको ध्यान रखना है। अब देखो बी टॉलर है किससे, बी कौन बड़ा है, बी किससे बड़ा है, ई से बड़ा है, तो बट के बाद जो ए है, ए का रिलेशन किसके साथ है, बी के साथ है, ठीक है। अब क्या कह रहा है ये, मतलब कि आपको बट के बाद क्या पढ़ना है, बी पढ़ना है। बी शॉर्टर देन ए, यानी कि बी क्या है, छोटा है, किससे छोटा है, ए से छोटा है, ठीक है, यही तो कह रहा है ना हिंदी में। देखो बी ई से लंबा है, भाई बी ई से लंबा है, किंतु ए से छोटा है, कौन छोटा है, किसकी बात कर रहे हैं, बी की, तो बी ए से छोटा है, बी ए से छोटा है, डन। ए सी से छोटा है, ए क्या है, सी से छोटा है, चलो ए क्या है, क्या हो गया इसे, ए सी से छोटा है, ठीक है, पर डी से लंबा है, किसकी बात कर रहा है, तो देखो ना ए सी से छोटा है, कौन छोटा है, ए छोटा है, किससे छोटा है, सी से छोटा है, और पर के बाद डी दिया है, तो डी का रिलेशन किसके साथ है, ए के साथ है, तो यहाँ पे पर के बाद आपको क्या पढ़ना है, डी से लंबा है, कौन लंबा है? ए लंबा है, किससे लंबा है? डी से लंबा है, ठीक, पर डी से लंबा है, कौन लंबा है? ए लंबा है, किससे? डी से, जबकि डी बी से लंबा है। अब डी क्या है? बी से भी लंबा है, ठीक है। यदि सभी बच्चों को एक पंक्ति में लंबाई के अनुसार खड़ा किया जाए तो लंबाई के अनुसार चौथे नंबर पे कौन होगा? अब ये इसने क्या पूछ लिया आपसे, फोर्थ नंबर पे कौन होगा, ठीक है। तो चलो पहला रिलेशन क्या दिया हुआ है, बी बड़ा है किससे? ई से, है ना, बी बड़ा है किससे? ई से, ठीक है, बी बड़ा है किससे? ई से, बना लिया हमने, है ना। अब क्या दिया हुआ है, बी से छोटा है ए, बी से छोटा है ए, यानी कि बी से क्या है, छोटा है ए, तो यानी कि ए इधर आ जाएगा, है ना। अभी क्लियर नहीं है तो ठीक है, यहाँ पे लिखते हैं बी से छोटा है ए और ए से छोटा है सी, ठीक है भाई, मान लिया ए से छोटा है सी। अब ए से बड़ा क्या है, डी है ना। देखो ए किससे बड़ा है, डी से, और डी किससे बड़ा है, बी से, है ना। देखो ए, ए किससे बड़ा है, डी से, तो यहाँ पे आपका क्या आ जाएगा, ए बड़ा है किससे, डी से, और डी भी किससे बड़ा है, बी से। एक सेकेंड, कहीं ना कहीं इसमें कुछ मिस्टेक हो रहा है, वेट। देखो ये क्या कह रहा है अभी, बी बड़ा है किससे, ई से, ठीक है भाई, बी बड़ा है। अब बी से बड़ा कौन है यहाँ पे, डी बड़ा है ना, बी से बड़ा कौन है यहाँ पे, डी बड़ा है, तो डी को हमने लिख लिया यहाँ पे। अब डी से बड़ा कौन है यहाँ पे, ए है, तो डी से बड़ा हमने क्या लिख लिया, ए लिख लिया, ठीक है। अब ए से भी बड़ा कौन दिख रहा है यहाँ पे आपको, सी, तो ए से बड़ा कौन है, सी। अब सी से बड़ा कोई नहीं, क्योंकि हमने सारा तो यूज कर लिया ना। सबसे पहले क्या यूज किया, सबसे पहले क्या यूज किया, बी, बड़ा है किससे? ई से। अब बी से बड़ा कौन है? तो डी है, यहाँ पे लिखा। डी से बड़ा कौन है? तो ए है, तो ए है। ए से बड़ा कौन है यहाँ पे? सी है, तो हमने लिखा सी। अब यहाँ पे क्या दिया हुआ था? बी छोटा है ए से, तो डेफिनेटली बी छोटा है ए से, इधर की साइड तो है बी। तो अब ये आपसे पांचों तो हो गया ना, देखो one two three four and five. अब ये आपसे क्या पूछ रहा है? लंबाई के अनुसार खड़ा किया जाए तो लंबाई के अनुसार चौथे नंबर पे, यानी कि कौन से नंबर पे पूछ रहा है ये? फोर्थ नंबर पे, कहीं ना कहीं लिखा होगा फोर्थ, यस फोर्थ नंबर पे पूछ रहा है। तो फोर्थ नंबर पे कौन सा व्यक्ति बैठा है, कौन सा पर्सन है यहाँ पे? बी। तो अपना आंसर क्या आ जाएगा यहाँ पे? बी आ जाएगा। ओके, फोर्थ नंबर पे कौन बैठा है? बी बैठा है, ठीक है। चलो अब ये करो, ये थोड़ा सा उससे डिफरेंट होगा, देखो इसमें अलग पैटर्न है। अब ये क्या है, हमने बहुत सारे क्वेश्चन जब अपन के पास ऑप्शंस आता है ना तो देखते हैं अपन क्या क्या ऑप्शंस आता है वो देखो। एक आता है ना ऑप्शन सी एंड डी का, सुना होगा आप सभी ने, कांट बी डिटरमाइंड, हम लोग क्या है डिटरमाइंड नहीं कर सकते, इस टाइप का ये क्वेश्चन है। अब वो कैसे, वो देखो, फाइव फ्रेंड्स के बीच में A is heavier than B, यानी कि ए हैवी है, हैवी मीन्स भारी है, बड़ा है किससे? बी से। C is lighter than D, यानी कि सी हल्का है डी से, सी हल्का है यानी छोटा है भाई डी से, ठीक है मान लिया। B is lighter, B is lighter than D, यानी कि बी हल्का है किससे? डी से, okay. But heavier than E, अब बट वाला है ध्यान रखना है। देखो बी कौन हल्का है? बी हल्का है भाई, किससे हल्का है? तो डी से हल्का है। तो यहाँ पे बी का रिलेशन किसके साथ, ई का रिलेशन जो है किसके साथ होगा? देखो कौन हल्का है, बी हल्का है, किससे हल्का है? डी से हल्का है। तो बट के साथ जो ई है उसका रिलेशन किसके साथ होगा? बी के साथ, ठीक है। तो बी हैवियर देन ई, यानी कि बी हैवी है किससे? ई से। अब ये क्या पूछ रहा है? Tell who is the heaviest among them, इनमें से सबसे भारी जो है वो कौन है? सबसे भारी कौन है, यानी कि अपन को बड़ा वाला फाइंड करना है ना, मार्कआउट किसको करना है? बड़े वाले को। चलो मार्कआउट करते हैं, ध्यान रखना सबसे भारी कौन है, पहले ही मैंने समझाया था सबसे भारी यानी सबसे बड़ा कौन है, बड़े वाले को मार्कआउट करो। चलो ए बड़ा है किससे? बी से। अब बी से बड़ा कौन है यहाँ पे? डी है, ठीक है। अब क्या बी डी से बड़ा कोई दिख रहा है? देखो ना बी से बड़ा ए है, अब ए से बड़ा ढूंढना था अपन को, सॉरी डी नहीं होगा इसमें। देखो बी से बड़ा ए है, अब ए से बड़ा कोई दिख ही नहीं रहा ना। अब रिलेशन देखो कैसे निकालेंगे, ए बड़ा है बी से, ठीक है मान लिया। अब क्या कह रहा है ये, सी सॉरी डी बड़ा है किससे? सी से, यानी कि दूसरा रिलेशन लिखो, डी बड़ा है किससे? सी से। अब डी क्या कह रहा है ये देखो, डी बी से भी बड़ा है, यानी कि डी बड़ा है बी से।
और यहाँ पे देखो डी बड़ा है बी से और बी से बड़ा ए है, बट बी बड़ा है किससे, ई से, है ना, बी बड़ा है ई से। तो यहाँ पे आप रिलेशन नहीं निकाल पाओगे। कैसे नहीं निकाल पाओगे वो देखो, ए बड़ा है बी से, यानी कि बी छोटा है, बी से छोटा कौन है, डी है। तो यहाँ पे यदि आप डी को मानते हो, ठीक है, डी बैठा लिया हमने। अब क्या कह रहा है ये, डी से छोटा सी है, तो डी से छोटा सी है, बट ई को कहाँ लिखोगे आप, बी से बड़ा क्या है, ई है, बी बड़ा है किससे, ई से। क्या ई का पोजीशन क्लियर है, बी बड़ा है ई से, ठीक है मान लिया बी बड़ा है ई से, लेकिन ई का पोजीशन कहीं क्लियर नहीं दे रखा ना कि ई को अपन डी के पास, डी के मतलब बी के जस्ट बाद रखोगे यहाँ पे, या फिर डी के बाद रखोगे, या फिर सी के बाद रखोगे, ठीक है। क्लियर हुआ या नहीं हुआ ये बातें? ई का पोजीशन यहाँ पे क्लियर नहीं है कि ई को कहाँ रखेंगे। क्यों? पहला रिलेशन इसने बोला है ए बड़ा है किससे, बी से, मान लिया भाई। अब देखो बी से छोटा कौन है, बी से छोटा डी है। यदि हम लोग ये मानते हैं कि बी से छोटा ई है तो मान लिया बी से छोटा ई है, सॉरी डी है। अब डी से छोटा सी है तो इतना तो इजीली बन गया कि सी है। अब इसने कहा है बी बड़ा है ई से, मतलब बी का वैल्यू जो है ये क्या है, ई से बड़ा है। बट क्या ई अपन देखो बी से बड़ा ई के लिए तो क्या है, यहाँ भी लिख सकते हैं बी ई डी, एक केस ये भी हो सकता है, ठीक है। दूसरा केस क्या हो सकता है, बी हो फिर डी हो और फिर ई हो, ये भी तो केस हो सकता है। और तीसरा केस क्या हो सकता है आपका, बी हो फिर डी हो फिर सी हो, अरे यार सी हो और फिर इसके बाद ई हो, तो कुछ भी हो सकता है। यानी कि ई का जो केस है ना, ई का सिचुएशन आपको बताया ही नहीं है क्लियर कि ई कहाँ पे है। तो इस केस में आपको कौन सा ऑप्शन टिक आउट करके आना है, C and D can not be determined, ठीक है। ये ध्यान रखना है आपको, जब भी कंफ्यूजन हो, रिलेशन क्लियर नहीं हो तो सी एंड डी टिक करके आना, और एग्जामिनर जानबूझ के सी एंड डी का क्वेश्चन आपको जरूर देगा। इसको करो, आपका कॉन्सेप्ट तुरंत क्लियर हो जाएगा। क्या कह रहा है, Vipul is taller than Hans, यानी कि विपुल जो है ये क्या है, लंबा है, किससे लंबा है, हंस से लंबा है, ठीक है। फिर Hans is taller than Anand, Hans किससे बड़ा है, हंस लंबा है किससे, आनंद से, okay. Ashok is taller than Alok, यानी कि अशोक जो है, अशोक क्या है, लंबा है किससे, आलोक से। फिर ये क्या कह रहा है, Ashok is taller than Hans, Ashok जो है वो क्या है, टॉलर है, किससे लंबा है, हंस से लंबा है। अब ये पूछ रहा है who is the tallest among them, सबसे लंबा कौन है, ठीक है, सबसे लंबा कौन है। चलो फाइंड आउट करो रिलेशन क्या है। कह रहा है ये विपुल लंबा है हंस से, ठीक है भाई, मान लिया हमने। अब देखो हंस बड़ा है किससे? आनंद से, है ना, हंस बड़ा है किससे? आनंद से। तो हंस के बाद हमने क्या बना दिया? आनंद बना दिया, डन। अब क्या कह रहा है ये? आनंद तो कहीं है ही नहीं, नहीं है, ठीक है। अब क्या कह रहा है? अशोक बड़ा है आलोक से, तो दूसरा रिलेशन बनाना होगा क्योंकि उसमें तो है ही नहीं अशोक। तो अशोक किससे बड़ा है? आलोक से, ओके मान लिया। अब क्या कह रहा है? अशोक बड़ा है हंस से, अशोक बड़ा है हंस से। अब देखो हंस कहाँ है? यहाँ पे है, तो ये तो पता चल गया कि अशोक और आलोक जो है वो किधर होगा? यहाँ होगा। लेकिन क्या हमें ये पता है कि अशोक विपुल के इधर होगा या फिर विपुल के इधर होगा? क्लियर नहीं किया ना इसने, अशोक का पोजीशन क्लियर ही नहीं है, इसने बस कह दिया अशोक बड़ा है हंस से, ठीक है। अशोक मान लिया हमने कि हंस से बड़ा है, ठीक है, अशोक जो है वो हंस से बड़ा है, बट अशोक यहाँ भी हो सकता है और अशोक यहाँ भी हो सकता है, तो अशोक का पोजीशन इसने क्लियर ही नहीं किया, तो इसलिए क्या हो गया यहाँ पे ऑप्शन क्या होगा? C and D can not be determined, upon find out ही नहीं कर सकते रिलेशन। ओके चलो अब एक पैटर्न ये भी है, इससे भी क्वेश्चन इस तरीके के भी क्वेश्चन दिखते हैं, इसको करो। चार बच्चे यानी कि the four children Akram, Bopsi, Priya, Tulsi are on ladder, यानी कि किस पे बैठे हुए हैं? सीढ़ियों पे बैठे हुए हैं ये, ठीक है, सीढ़ियों पे बैठे हुए हैं, मान लिया। अकरम इज एबव बॉप्सी, यानी कि अकरम जो है सीढ़ी पर, अकरम जो है ये क्या है, सीढ़ी पर बोपसी से ऊपर है, तो यहाँ पे क्या आ गया आपका? अकरम आ गया, यहाँ पे आ गया अकरम, और यहाँ पे क्या आ गया आपका? बोपसी आ गया, जो भी बी और वी मान लो, बोपसी आ गया, ठीक है। अकरम सीढ़ी पर बोपसी से ऊपर है, बोपसी अकरम और प्रिया के बीच में है, यानी कि ये जो बोपसी है ना ये क्या है, अकरम और प्रिया, यानी कि बोपसी के एक साइड तो अकरम हो गया और एक साइड कौन होगी, प्रिया होगी, ठीक है, एक साइड कौन होगी, प्रिया होगी। यदि तुलसी अकरम से भी ऊपर है, अब अकरम तो ये रहा, अकरम से भी ऊपर कौन है, तुलसी है, बैठा दिया इसको इससे भी ऊपर, तो नीचे से दूसरा व्यक्ति कौन है, नीचे से देखो चार ही तो है, तुलसी, अकरम, बोपसी और प्रिया, तो नीचे से दूसरा, अरे नीचे से काउंट करो वन और टू है ना, नीचे से दूसरा व्यक्ति कौन हो गया भाई, नंबर देना स्टार्ट कर दो नीचे से, तो वन ये बोपसी को हमने क्या दे दिया टू, तो अपना आंसर क्या आ जाएगा, बॉप्सी, ठीक है। दूसरे नंबर पे कौन बैठा है, बॉप्सी बैठा है, ओके। चलो अब ये कुछ एक क्वेश्चन है, इसको भी देख लो, इस जो पहले हमने पढ़ लिया उसी पे बेस्ड है, फटाक से सॉल्व कर लो, इसे कुछ समझाने की जरूरत नहीं है इसमें। In a group of five friends A B C D E, B is younger to C, यानी कि बी छोटा है, ध्यान से करना, बी छोटा है किससे, सी से, okay, but elder to A, किसकी बात होगी, देखो बी छोटा है किससे छोटा है, सी से छोटा है, तो बट के बाद जो ए है, ए का रिलेशन किसके साथ है, बी के साथ है, एज सिंपल। तो भैया क्या कह रहा है, बी एल्डर है किससे, ए से, यानी कि बी बड़ा हो गया किससे, ए से, यही हो गया ना, बी सी से छोटा है लेकिन ए से बड़ा है, कौन बड़ा है? तो बी ए से बड़ा है, बी ए से बड़ा है, ठीक है। यदि आयु के आरोही क्रम में if arranged in ascending order, ascending order क्या होता है कि यहाँ पे छोटा हो गया, फिर इससे बड़ा होगा, है ना, फिर छोटा, फिर इससे बड़ा, फिर छोटा, फिर इससे बड़ा, ऐसे इसी को तो कहते हैं असेंडिंग order. किसको कहते हैं? यही तो होता है ना बढ़ते हुए क्रम में, ठीक है। D gets the fifth rank and E is fourth. देखो नंबर दो इसको पर्सन को, वन टू थ्री फोर, और यहाँ पे जो व्यक्ति बैठा है उसको फाइव नंबर दे दिया हमने, ठीक है। हमने क्या किया, नंबरिंग कर दिया, लोग जो बैठे हुए असेंडिंग order में ऐसे ही तो बढ़ेंगे। अब ये क्या कह रहा है, then D gets the fifth rank. D किधर बैठा है? पांचवें नंबर पे। तो देखो पांचवें नंबर पे किसको बैठा दो आप, डी को बैठा दो। कहाँ पे? पांचवें नंबर पे बैठा दिया हमने डी को। और क्या कह रहा है, ई इज फोर्थ, यानी कि ई कहाँ पे है, चौथे स्थान पे है, तो ई को भी हमने चौथे स्थान पे बैठा दिया। अब ये क्या पूछ रहा है, who is the youngest, यानी कि सबसे छोटा जो है, सबसे छोटा उम्र में कौन है। अब छोटा पूछ रहा है तो छोटा वाला रिलेशन निकालते हैं। देखो बी छोटा है सी से, बनाओ, बी छोटा है सी से, और बी से छोटा कौन है, ए है, बी से छोटा ए है, तो ये तो यहाँ फिल कर दो, ए बी है ना, ए बी और यहाँ पे सी। अब इसने क्या पूछा है आपसे, हु इज द यंगेस्ट, सबसे छोटा कौन है। अरे सोचने की जरूरत है, सबसे छोटा कौन है। असेंडिंग order है, यानी इधर की ओर ये बढ़ रहा है, वैल्यू बढ़ रहा है, तो सबसे छोटा कौन आ गया, ए आ गया। आंसर क्या आ गया, A. Option B is right. Okay चलो इंटरेस्टिंग था ये क्वेश्चन, अभी से करते हैं। There are five books of different weights, अलग अलग वेट है। A is heavier than C, A भारी है यानी कि खुला हुआ पोर्शन किधर होगा, एक ही side. A is heavier than C, okay भाई मान लिया। B is heavier than D, B भारी है किससे, डी से, ये भी कर लिया हमने। E is lighter than B, यानी कि ई हल्का है, हल्का है मीन्स छोटा है, किससे, बी से छोटा है। देखो जो भारी है उस साइड खुला हुआ और जो छो, जो छोटा है, सॉरी जो हल्का है उसके साइड बंद, ठीक है। E is lighter than B, E हल्का है बी से, बट ये जो लाइन है ना बट, परंतु, और ये पीछे ही नहीं छोड़ेगा, इसलिए मैंने बताया इस कॉन्सेप्ट को क्लियर कर लो आप लोग। अब देखो ई इज लाइटर, कौन हल्का है, ई हल्का है, किससे हल्का है, बी से हल्का है। तो बट के बाद जो सी दिया हुआ है, सी का रिलेशन किसके साथ है, ई के साथ है। कुछ सोचना है, नहीं सोचना ना, तो यहाँ पे सीधा सीधा हम लोग क्या करेंगे, E heavier than C, E भारी है किससे, सी से। फिर क्या कह रहा है, D is lighter than C, यानी कि डी क्या है, सी से हल्का है, डी इज लाइटर यानी डी हल्का है किससे, सी से।
तो अब क्या पूछ रहा है, सबसे हल्की किताब कौन सी है? लाइटेस्ट। पहले ही बताया था मैंने कॉन्सेप्ट, जो जब सबसे हल्की सबसे छोटी ऐसा कुछ पूछे तो आपको किसको मार्क आउट करना है यहाँ पे? स्मॉल वाले को, ठीक है, जो हल्का होगा उसको मार्क आउट करेंगे, ठीक है। चलो मार्क आउट करते हैं। अब क्या कैसे करेंगे? ए से छोटा सी है, यानी सी को कर लो। अब सी से छोटा ढूंढो, सी से छोटा कहाँ है? ये देखो सी से छोटा डी है। अब डी से छोटा ढूंढो, डी से छोटा है, देखो इसमें डी तो है ही नहीं, इसमें भी डी नहीं है, डी से छोटा नहीं, डी से बड़ा है। अब डी से छोटा कोई नहीं दिख रहा है, यानी सबसे छोटा डी है। पहले भी तो हमने इस तरीके के क्वेश्चंस किए हैं, सबसे छोटा डी है, तो आंसर क्या आ जाएगा अपना यहाँ पे? डी। डी सबसे छोटा है, हल्का है, तो option B is right. Okay, तो आज के लिए यही कुछ एक क्वेश्चन थे। इस Ranking से इससे बाहर कुछ क्वेश्चन ही नहीं बनता, बहुत ही हेल्पफुल है। इस सबको एक बार अच्छे से प्रैक्टिस कर लो और फिर यदि जरूरत पड़े तो order and ranking के कुछ एक क्वेश्चंस और प्रैक्टिस कर लेंगे। ओके, ऐसे ही बने रहिए आप लोग वीडियो पे, फिर मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में।